तो गाइस बहुत सारे लोगों का डाउट होता है कि भैया रेगुलर वीडियोस अपलोड करने से YouTube पे क्या YouTube में डाउनफॉल आता है, क्या हमें डाउनफॉल का सामना करना पड़ता है या व्यूज़ डाउन होते हैं। बहुत सारे लोगों का ये डाउट होगा और बहुत सारे लोगों ने कभी ना कभी सोचा होगा जो रेगुलर वीडियोस अपलोड करते हैं या दो दिन छोड़ के या ये महीने में एक बार या फिर कभी वीडियो अपलोड करते हैं, तो उन्होंने कभी ना कभी तो ये सोचा होगा कि क्या रेगुलर वीडियो अपलोड करने से चैनल में डाउनफॉल का सामना करना पड़ता है। बड़े बड़े क्रिएटरों को आपने देखा होगा कि यार जो रेगुलर वीडियोस अपलोड करते हैं उन्हें डाउनफॉल का सामना करना पड़ता है, उनके व्यूज़ रेगुलर वीडियोज़ पे कम आते हैं। और अगर जो कई यूट्यूबर होते हैं जो कभी कभी YouTube पर वीडियोज़ डालते हैं, लाइक कैरी मिनाती वगैरह, इनकी तरह कभी कभी वीडियो डालते हैं, तो उनकी वीडियोज़ पर जो व्यू है बहुत अच्छे आते हैं या वायरल ज़्यादा होती है। बहुत सारे लोगों के माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं कि यार रेगुलर वीडियो डालने से क्या चैनल में डाउनफॉल आता है या व्यूज़ कम आते हैं या क्या होता है एक्स वाई जी। इन सभी बातों का आज मैं जो है आपके सामने पिटारा भर के लेके आ गया हूँ। आज की इस वीडियो में मैं इन सभी बातों का आपको जवाब दूंगा और इन सभी बातों का जो आपके क्वेश्चन है इनका आंसर देने के लिए आपका भाई Rk आपके सामने आ चुका है। तो गाइस आज की इस वीडियो में सभी का डाउट क्लियर कर दिया जाएगा कि क्या रेगुलर वीडियो अपलोड करने से चैनल में डाउनफॉल आता है या फिर चैनल एक्टिव होता है या क्या होता है। सभी की सभी बातें आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे, तो ज़्यादा टाइम आपका बर्बाद नहीं करूंगा और मैं वीडियो की ओर चलता हूँ और आपको बताता हूं कि कैसे आप जो है अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं या फिर आपके चैनल में रेगुलर वीडियो से क्या इफेक्ट होता है, डाउनफॉल आता है या ग्रो आती है या क्या होता है, या रेगुलर वीडियो अपलोड करनी चाहिए या नहीं चाहिए। इन सभी बातों को लेकर आज मैं आपके सामने आ चुका हूं। क्योंकि भाई यार कई लोगों ने मेरे से पर्सनली पूछा था, जो मेरे गांव के भी हैं या मेरे जो रिलेटिव्स हैं, उन्होंने भी मेरे से पूछा था कि यार रेगुलर वीडियो से क्या फ़ायदा है, या हम कभी कभी चढ़ाएँ, लाइक कैरी मिनाती जो है कभी कभी वीडियोज़ अपलोड करते हैं तो उनकी वीडियोस जो है ट्रेंडिंग भी जाती है, अच्छे खासे व्यूज़ भी लाती है, अच्छा खासा चैनल भी ग्रो हो जाता है। तो क्या हम भी उनकी तरह स्ट्रेटजी अप्लाई करें या फिर रेगुलर वीडियोस अपलोड करें? तो गाइस इन सभी सवालों का जवाब देने के लिए आपका भाई आपके सामने आ चुका है। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और मैं आपको बताता हूं कि आपको क्या करना चाहिए। तो भाई मेरा मानना यह है कि आपको रेगुलर वीडियोज़ अपलोड करनी चाहिए, क्योंकि रेगुलर वीडियो जो है, आप एक बात सोचो, आपकी वीडियोस के आप अगर एक क्रिएटर हैं, चाहे छोटे हैं चाहे बड़े हैं, इसका कोई मसला नहीं है, पर अगर आप एक क्रिएटर हैं या यूट्यूबर हैं या channel monetize है या नहीं है या आपने अभी शुरू किया है, तो भाई आप लोगों ने देखा होगा yt studio application के अंदर जब हम इंप्रेशन देखते हैं कि हमारी वीडियो पे कितने इंप्रेशन आए हैं, YouTube ने कितने लोगों को जो है हमारी वीडियो भेजी है या YouTube हमारी वीडियो को Pramote करने के लिए क्या कुछ कर रहा है, तो अभी उसमें आपने देखा होगा कि वीडियो पे, अगर मैं आपको ऐसे नहीं कहता कि सौ ही होते हैं, आप एक उदाहरण ले लीजिए, आपके इंप्रेशन गए सौ, मतलब सौ बंदों के आगे YouTube ने आपकी वीडियो भेजी। अब आप एक बात सोचो कि अगर आपने महीने के अंदर एक वीडियो अपलोड की तो YouTube ने कितने बंदों के सामने भेजी, सौ। अगर आपने एक महीने के अंदर तीस वीडियो अपलोड की तो आपकी कितने बंदों के पास गई, तीन हज़ार।
तो आप खुद सोचो, आपके अंदर इतना कॉमन सेंस तो होगा कि रेगुलर वीडियो अपलोड करने से हमारी जो वीडियोस हैं YouTube आगे जितनी ज़्यादा आगे Pramote करेगा उतने हमारा चैनल है जो ग्रो करने की कगार पे ज़्यादा आएगा, ग्रो करने के चांसेस आपके बढ़ जाएंगे। अगर आप सोच लीजिए, मान लीजिए कि आपका चैनल डेड भी हो जाता है तो डेड से निकलने के लिए आपको मेहनत डबल करनी पड़ती है। जैसे आप अगर दो दिन में तीन दिन में एक वीडियोस अपलोड करते थे तो आपको भी रेगुलर वीडियो अपलोड करनी है। इसी तरह से आप अपने चैनल को जो है डेड से भी निकाल सकते हैं। तो मैंने इस चीज़ पे बहुत सारी वीडियोज़ बनाई है। अगर आप एक महीने के अंदर 30 या 28 वीडियोस भी अपलोड करते हो तो आपके चैनल का ग्रो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं, क्योंकि भाई हर 10 वीडियो के बाद में आपकी एक वीडियो ऐसी होगी जो आपकी ट्रेंडिंग में जाएगी। ट्रेंडिंग का मतलब ये नहीं है कि 100-200 मिलियन जाएगी, हाँ मतलब जितने आपके सब्सक्राइबर है उस हिसाब से ठीक है 100-200 के चली जाएगी, आपकी वीडियो जो है वायरल होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो जितनी आप वीडियो अपलोड करेंगे उतनी ही आपकी वीडियो के बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होंगे, उतनी आपकी ज़्यादा वीडियोस ग्रो होंगी। अपने को क्या चाहिए भाई, अपने को तो वीडियो ग्रो करानी है। वीडियो ग्रो होगी तो चैनल पे ऑडियंस आएगी, ऑडियंस आएगी तो वीडियो भी चलेगी। अगर वीडियो चलेगी तो हमारा जो हम किस लिए बना रहे हैं, वीडियो ग्रो करने के लिए बना रहे हैं। तो आज के इस कंपटीशन के अंदर आपको अगर ग्रो करना है तो रेगुलर वीडियो अपलोड करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको <clears throat> अगर आप रेगुलर भी नहीं कर पाते हो तो दो दिन से, तीन दिन से, एक दिन से जैसे भी वीडियोस अपलोड करते हो तो उसी तरीके से करो, उसी टाइम से करो। इन सभी बातों पे मैंने वैसे बेसिकली एक एक पॉइंट को उठा के नोट करके और ना मैंने वीडियो बनाई हुई है। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो वो जाके देख सकते हो कि मैंने हर एक टॉपिक को कवर किया है। ऐसे नहीं कि भाई मैंने कोई भी टॉपिक उठाया उसको बना दिया, कोई भी उठाया उसको बना दिया, मैंने प्रत्येक टॉपिक को कवर किया है आपकी हेल्प के लिए, तो आप उनको देख सकते हो। और मेरा मानना यह है कि अगर आप एक दिन से वीडियो अपलोड करते हो तो एक दिन से करो, अगर डेली अपलोड करते हो तो डेली करो, अगर एक दिन में दो करते हो तो दो करो, या तीन दिन से एक करते हो या महीने में एक करते हो। भाई अपनी स्ट्रेटजी को मत तोड़ो, जो आपने अपना जो बना लिया है एल्गोरिथम उसे सेट करके रखो, क्योंकि आपको मैंने एक बात तो बताई है कि हर महीने YouTube का एल्गोरिथम चेंज होता रहता है, उसमें चेंजेस आते रहते हैं। क्योंकि अगर सेम एल्गोरिथम रहेगा तो उसे कई लोग जो ऐसे बड़े बड़े क्रिएटर हैं जो हाईजेक कर लेते हैं। मतलब हाईजेक का मतलब ये नहीं कि ट्रेंड को पकड़ लिया या उसके एल्गोरिथम को पकड़ लिया, मतलब उनको जो एल्गोरिथम है वो समझ आ जाता है, क्योंकि वो भाई रेगुलर अपलोड करते हैं, रेगुलर ऑनलाइन रहते हैं, YouTube पे रहते हैं, तो उन्हें जो है अपना समझ आ जाता है एल्गोरिथम। तो भाई आपको भी एल्गोरिथम समझने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और अगर आपका ये डाउट है कि रेगुलर वीडियो अपलोड करने से हमारा चैनल डेड हो जाता है या चैनल पर व्यू कम आते हैं, तो भाई ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आप चैनल पर रेगुलर वीडियोज़ अपलोड करोगे तो आपके चैनल के अंदर ग्रोथ ही देखने को मिलेगी, ना कि आपका चैनल डेड होगा या ना ही आपकी जो वीडियोज़ है डाउनफॉल में जाएगी। हाँ, ये हो सकता है कि वीडियोज़ एक दो ट्रेंडिंग में गई, एक दो ऐसी भी होगी जिन पर 20-25 भी व्यू आएंगे, एक दो ऐसी भी होगी जिन पर 250 भी आएंगे, एक दो ऐसी होगी जो हज़ारों में जाएगी। मतलब ग्राफ तो भी ज़िंदगी का ही एकदम सेम नहीं रहता, तो YouTube का ग्राफ तो ऊपर नीचे चलता रहता है। आपने कभी ट्रेडिंग ट्रेडिंग करते हैं उनको देखा होगा, उनका ग्राफ भी सेम नहीं रहता। तो किसी का ग्राफ मान के चलो भी सेम नहीं रहता, ऊपर नीचे जाता ही है। जितनी आप जितनी मेहनत करोगे, जितनी वीडियोस अपलोड करोगे, अच्छा कंटेंट दोगे, क्वालिटी कंटेंट दोगे, तो आपका चैनल खुद ब खुद प्रमोट हो जाएगा। जितने लोग जितनी ज़्यादा वीडियो बनाओगे उतने ज़्यादा लोगों के पास जाएगी। और अपन को क्या चाहिए, जितने ज़्यादा लोगों के पास जाएगी उतने सब्सक्राइबर आएंगे, ऑडियंस आएगी और सब कुछ भी बढ़ेगा, हमारी भी हमारे चैनल की रीच भी बढ़ जाएगी। जो अपना चैनल अगर डाउन भी है, डेड भी है, आपने बीच में काम छोड़ दिया तो भी रेगुलर वीडियो अपलोड करो, उससे आपका चैनल भी अच्छा खासा चल जाएगा, इनकम भी अच्छी आएगी, मोनेटाइज भी हो जाएगा। अगर मोनेटाइज नहीं है तो भी रेगुलर वीडियो से कोई हानि नहीं है, आपके चैनल को ग्रोथ ही देखने को मिलेगी। तो I hope आप सभी को मेरी ये बातें समझ आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है और इन मेरी बातों से आपको ये आपके जो क्वेश्चन थे वो सभी को जो आंसर है वो मिल गए हैं, तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। Thank you guys, मिलते हैं किसी नए कंटेंट के साथ किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।